ओम स्रीगने साइनमा दोस्तो एस्ट्रो समाधान यूट्योब चैनल में आपका हार्दिक स्वागत है दोस्तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 23 जुलाई रविवार के राशी फल के बारे में कि यह दिन तोलाई राशी वालों के लिए कैसा रहने वाला हैं किन-किन चीजों से इनको फाइदा होगा किन-किन चीजों से इनको सावधान रहना होगा इनकी लव लाइफ कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा बिजिनी सर्वियापार कैसा रहेगा और स्वास्त की महत्पपोन जानकारी हम आपको देंगे और इसे वीडियो के अंत में हम आपको एक उपाई भी बताएंगे जिससे आप अपने आज के दिन को और भी अच्छा और बहतर बना सकें दोस्तो आगे वीडियो सुरू करने से पहले मेरी आप लोगों को से रिक्वेस्ट है अगर आप हमारे इस चैनल पर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें साथ में नोटिफिकेशन बेल को भी दबाएं जिससे समय समय पर आप लोगों तक हमारी ने ने वीडियो पहुंश सके चड़ी दोस्तो बात करते हैं कैसा रहेगा तुला राशी वालों के लिए रवीवार का दिन सबसे पहले बात करते हैं कि आपके लिए आज पॉजिटिव रहने वाला हैं दोस्तो आज आपकी वित्य इस्थिति में काफी सुदार आ जाएगा अचानक से धन प्राप्ति के आफसर आपके जीवन में आएंगे जो आपके भविस्य में आपके लिए एक बहतर आर्थिक जीवन का मार्ग प्रस्तुत करेंगे शिक्षा के लिए बहतरी समय रहेगा और आज आप अच्छी उपलब्दियों को प्राप्त करेंगे दोस्तो आप में आज उड़जा का इस्तर सामान रहेगा दूसरों के साथ अच्छे वेवार से आप दिमाग से काम लेंगे साथ काम करने वाले लोग आपके लिए मददगार हो सकते हैं किसी योजना के बारे में आप विचार कर सकते हैं थोड़ा धहरे से काम लेना होगा और टकराव की इस्तितियों से आज आप बच कर चले आप शांत लहजे में बात करेंगे तो लोग आपकी काफी तारीफ करेंगे दोस्तों आपकी आर्थिक इस्तिति आज काफी बहतर रहने वाली है और आप समय पढ़ने पर अपने कुछ मित्रों और रिष्टेदारों की आर्थिक साहता करेंगे नोकरी पेसा वाले लोगों को अधिक लाब मिलेगा उन्हें मन चाई नोकरी प्राप्त होने से अच्छे धनलाब के सुरोत जुड़ेंगे इस समय में जो कुछ कार्य हो रहा है उसे सफल बनाने का प्रियास बहतर हो सकता है कुछ बिगड़े हुए कारों में सुधार होने की संभाव ना है विपरीत परिस्तितियों में कुछ धनलाब के अच्छे अफसर आज आपको प्राप्त हो सकते हैं आपके मन में जल्द से पैसा कमाने की तीरव इच्छा पैदा होगी यह अच्छा वक्त है जो आपके लिए काम्याबी और खुसहाली लाएगा अपने उद्देस्यों की और सांती से बढ़ते रहें और सफलता आपको मिल सकती है अगर हालत का आपने धहरे से सामना करा तो आपको अच्छे परणाम प्राप्त हो सकते हैं कामकाजिके नजरिये से आज का दिन वाके में आपके लिए बहुती अच्छा रहने वाला है जिससे आपका मन बहुती प्रसंद रहेगा दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपके लिए क्या नेगरिव हो सकता है दोस्तो आपको अपने भाई बेनों का आज पूरा शेयुग प्राप्त होगा और समाज में भी आपका और आपके परिवार का मान सम्मान बढ़ेगा आपको परिवार की जरुतों को ध्यान में रखकर कार्य करना होगा जो कैई बार आपके नियंतर से बार होगी और इसके लिए आप परिशान भी होंगे दोस्तो साथ साथ कोई खास सौदा या बड़ा फैसला लेने से बचे कोई फैसला नहीं लेने और नतीजा नहीं मिल पाने में आप परिशान हो सकते हैं दिनवर कहीं न कहीं से रुकावट की इस्थिति रहेगी जो समें आकर किसी को भी कोई बिना मांगी सला ना दें कटिन परिश्रम से सभी कर रहे ह आपके पोड़े होंगे लेकिन अनावशक खर्च बढ़ने से आर्थिक इस्तिती प्रतिकूल हो सकती है लेने देन में सावधानी बढ़ते हैं परिवार का माहौल अच्छा लहेगा लेकिन दोस्तों से अनबन हो सकती है संवेदन सील मामलों में समल कर चलने की आपको आज आवशक्ता है संसादनों पर खर्च होने से मानसिक असांती तथा तनाव पूर इस्तिती हो सकती है आत्म विश्वास के आभाव में कियेगे कारों में रुकावट तथा बादा उत्पन हो सकती है वेवसाइक दरश्टी से समय आपके लिए सामान ने रहने बाला है कोई नेकार योजना को विस्तार देना परिसानियों का कारण हो सकता है कोई तनाव और मतबेद आपको चिर्चड़ा और बेचेन बना सकते हैं आप अपने परिचितों पर अपने फैसले थोपने की कोशिस करेंगे तो आप अपने हितों को ही नुकसान पहुँचाएंगे सुनी अंसुनी बातों पर आँखें मूंद कर यकीन ना करें और उनकी सच्चाई को भली बाती परखें वानी पर नियंतर रखना होगा अन्यता कल है उन्हें की संभवना भी रहेगी साफधान रहें दोस्तों बात कर लेते हैं आज आपकी लव लाइफ कैसे रहने वाली हैं दोस्तों किसी तरह की यात्रा या किसी तरह की सौपिंग इत्यादी को लेकर कहा सुनी हो सकती है ऐसे में आपको मदूर संबंद बनाए रखने का प्रियास करना आवश्क है आपके प्रियास से इस्तितियां अनुकूल हो सकती हैं आप अपने रिष्टे को नई रचनात मकता देंगे और उसको मजबूत बनाएंगे इस दोरान आप एक दूसरे के प्रती अत्यादिक आकर्शन भी महसूस करेंगे लेकिन ध्यान रखें मर्यादित आचनर करना ही सर्व कॉत्था उचित होगा साथ-ई-छाथ-दोस्तो आपको अपने प्रेतम को यह भी महसूस कराना होगा कि वास्तम में यह रिस्ता आपके लिए काफी महत्व रकता है और आपके प्रेतम ही आपके लिए सब कुछ है दोस्तो आज कदिन आपके प्रेम ञीवन के लिए बहुत पलता मिलेगी हालाकि कारेभार की अधिकता रहेगी जिसके चलते मेहनत आपको अधिक करनी पड़ी और पूरा दिन भागदौर में बीतेगा कामकाज के सिलसिले में आज आपको कोई छोटी आत्रा पर भी जाना पड़ सकता है जो आगे चलकर आपके लिए काफी लाबदायक सिद्ध होंगी साथी साथ आज आपको धन प्राप्ति के भी अनेकों अवसरों की प्राप्ति होगी जिससे आपका मन बहुती प्रसन रहेगा दोस्तों साथी साथ मेडिकल से जोड़े छर्त्रों के लिए दिन आज आपके लिए बहुती अच्छा रहने वाला है नौकरी कर द्रश्टी से आज की स्थिती आपके लिए काफी अनुकूल रहने वाली है और इस समय कुछ अच्छा लाब आपको प्राप्त हो सकता है जिसका आप लंबे समय से इंतजार कर रहे थे। और विल्कुल तनावमग तुम हसूस करेंगे जिससे आपका मन बहुती प्रसन रहेगा आप साथे साथ दोस्तों अपने स्वास्त को और भी अच्छा रखने के लिए आप रोजाना योग करें वयाम करें स्वस्त रहें। करने से भगवान शुरदेव बहुत जल्द प्रसन होकर आपके समस्त कष्टों को दूर करेंगे जो भी आपके जीवन में परेशाने चल रही हैं। समस्त परेशनियों कंत करेंगे और आपको शीगर ही सुब फलू की प्राप्ती होंगी और आपके सभी कार्रे भाउत यासनी से बनने लगेंगे। दोस्तो भगवान सुर्यदेव का सिरवाद आपको टाप्त हो। सच्चे दिल से कमेंट्स बोक्स में जै सुर्यदेव अवश्य लिखें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें। धन्यवाद।